Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम सलवार की स्टिचिंग करेंगे। तो ये बेल्ट है और ये नीचे वाला पार्ट है। तो सबसे पहले हम इसको ओपन करके रखेंगे। तो इसमें से दो पार्ट्स को हम उठाएँगे और इसको ओपन करके रखेंगे इस तरह से। तो देखिए हमने इन दोनों पार्ट्स को ओपन करके रखा है, सीधी साइड हमने अंदर की तरफ रखी है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें बैक का आसन स्टिच करना है। तो यहाँ पे देखिए दो आसन है, एक फ्रंट का और एक बैक का। तो इसमें से कोई भी एक आसन को हम स्टिच करेंगे, वो हमारा बैक का आसन होगा। तो देखिए हमने यहाँ पर इसको बैक आसन को स्टिच कर लिया है। अभी हम इसको पूरा ही ओपन करते हुए रखेंगे इस तरह से। अभी बैक पार्ट में हमारी छोटी-छोटी प्लेट्स आएंगी, तो यहाँ पर हम प्लेट्स डालेंगे। तो प्लेट्स का मुंह हमें जो सेंटर की सिलाई है वहाँ तक रखना है और यहाँ पर पिन लगा लेनी है। इसी तरह से दूसरे साइड में भी हम एक छोटी सी प्लेट डालेंगे और अब यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए हमने बैक पार्ट में प्लेट्स डाल ली है। अभी हमें फ्रंट पार्ट में प्लेट्स डालनी है। तो सबसे पहले हम बेल्ट लेंगे जो हमने कट किया था और इसके सेंटर पे हम एक निशान लगा लेंगे, छोटा सा कट लगा लेना है। तो इस कट को हम बैक वाले आसन से मिला लेंगे। तो ये बैक का पार्ट है। तो अभी यहाँ से यहाँ तक हम इसको मेजर करेंगे और इसके सेंटर पर एक निशान लगा लेंगे। तो इसका सेंटर आया है साढ़े दस इंच पे। अब यहाँ से यहाँ तक भी हम मेजर करेंगे और सेंटर पे निशान लगाएंगे। तो यहाँ से यहाँ तक जितना भी हमारा पार्ट है वो हमारा बैक में जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हम इसको मिलाएंगे और यहाँ पर नीचे वाले पार्ट में भी हम सेम निशान लगा लेंगे इस तरह से। तो ये हमारे बेल्ट का बैक का पार्ट है और ये नीचे वाला बैक का पार्ट है, यहाँ से यहाँ तक। तो ये इतना पार्ट हमारा बैक का पार्ट है और इतना जितना भी बचा है वो हमारा फ्रंट की तरफ जाएगा। तो फ्रंट पार्ट में ही हमें प्लेट्स डालनी है, बैक पार्ट में हमें प्लेट्स नहीं डालनी है। तो अभी हम प्लेट्स डालेंगे। तो यहाँ पर प्लेट्स का मुंह हमें आसन की तरफ रखना है और यहाँ पर हम एक एक इंच की प्लेट्स डालते जाएंगे।
उसके बाद देखिए इन दोनों निशानों को हम चेक करेंगे। अगर यहाँ पर प्लेट्स कम ज़्यादा है तो इसको बराबर लेवल कर लेंगे। तो यहाँ पर ये बराबर आया है। तो ये फ्रंट पार्ट में हमने प्लेट्स डाल ली है। अभी दूसरे वाले साइड में भी हम प्लेट्स डालेंगे। तो यहाँ पर भी प्लेट्स का मुंह हमें आसन की तरफ रखना है और एक एक इंच की प्लेट्स डालते जाना है। और यहाँ पर दोनों निशानों को चेक करेंगे और दोनों निशानों को बराबर करना है। तो देखिए इस तरह से ये वाला पार्ट भी हमने बराबर कर लिया है। तो हमारा बेल्ट और नीचे वाला पार्ट दोनों का साइज़ सेम हो गया है। अभी ब्लेड्स में हम सिलाई लगा देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने प्लेट्स में सिलाई लगा ली है। अभी बेल्ट को हमें नीचे वाले पार्ट में अटैच करना है। तो बेल्ट को हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें एक दूसरे की ओर रखना है और यहाँ पर स्टिच कर लेना है। तो हमने बेल्ट को स्टिच कर लिया है। अभी बेल्ट को सीधा करेंगे। उसके बाद हमें फ्रंट आसन को मिला लेना है इस तरह से। तो यहाँ पर सीधी साइड हमने अंदर की तरफ रखी है और अभी हमें फ्रंट का आसन स्टिच करना है। तो यहाँ पर हमें डोरी के लिए बनाना है। तो सबसे पहले हम ऊपर से वन इंच पे मार्क करेंगे, उसके बाद फिर से वन इंच पे मार्क करेंगे। तो ये वन इंच का गैप हमें छोड़ना है और यहाँ से यहाँ तक इसको स्टिच करना है। तो देखिए इस तरह से यहाँ पे स्टिच करके हम यहाँ पे पक्का कर लेंगे। उसके बाद वन इंच का गैप छोड़ के वापस स्टिच करेंगे। तो देखिए इस तरह से वन इंच पे हमने स्टिच नहीं किया है, ये हमारा ओपन ही है। तो इस तरह से हमने फ्रंट आसन को भी स्टिच कर लिया है। अभी इसको बीच से पकड़ते हुए हम इस तरह से उठा कर रखेंगे।
अब यहाँ पर ये जो सेंटर वाली सिलाई है इसको खोलते हुए में रखना है और हाफ इंच का फोल्ड करना है, उसके बाद वन इंच का फोल्ड करना है और पूरे राउंड में इसको स्टिच करना है। तो यहाँ पर मैं आपको स्टिच करके दिखा देती हूँ। इस तरह से हम पूरे राउंड में इसको स्टिच करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने पूरे राउंड में इसको स्टिच कर लिया है। यहाँ से हम डोरी डालेंगे। अभी हम इसको इस तरह से रखेंगे और इसके बॉटम को फोल्ड करेंगे। तो बॉटम को हम उल्टा रखेंगे। तो ये देखिए ये उल्टी साइड है। अभी हमने कैनवस लिया है, इसको हम इसके ऊपर रखेंगे। कैनवस की विड्थ है वन इंच। यहाँ से पाव इंच का मार्जिन छोड़ना है और इसको प्रेस से चिपका लेना है। तो हमने इसको प्रेस से चिपका लिया है। अभी हमें इसको इस तरह से फोल्ड करना है और यहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए हम स्टिच करेंगे। यहाँ पर एक्स्ट्रा जो है उसको कट करके बराबर करेंगे। तो अभी यहाँ पर मैं ज़िगज़ैग स्टिच लगा रही हूँ। अगर आपके मशीन में ज़िगज़ैग स्टिच नहीं है तो आप नॉर्मल सिलाई भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको चार से पाँच सिलाई लगानी होगी। तो देखिए इस तरह से मैंने बॉटम को फोल्ड कर लिया है और सेम इसी तरह से हम दूसरे साइड के बॉटम को भी फोल्ड कर देंगे। तो बॉटम को हमने दोनों साइड के फोल्ड कर लिया है। अभी हमें इसके सेंटर को स्टिच करना है। तो दोनों आसन को इस तरह से पकड़ते हुए हम स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमारा सलवार बिल्कुल रेडी हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.